Tahir Gora के शो बिला तकल्लुफ़ में मैं हलीमा सादिया आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। आज हमारी ज़्यादातर बातचीत होगी साउथ एशिया के हवाले से। आज हमारी बातचीत का जो महवर है वो है बांग्लादेश के इलेक्शन के हवाले से। इसके साथ साथ हम बातचीत करेंगे Maldives के तीन मिनिस्टर्स के हवाले से, जिन्होंने भारत Maldives ताल्लुकात को दाव पर लगा दिया। नीज़ हम तज्ज़िया करेंगे साउथ एशियन मुसलमानों को यहूदियों और हिंदुओं से नफ़रत क्यों है। इसके अलावा हम देखेंगे Pakistan में फरवरी में होने वाले इलेक्शंस की डामाडोल सूरत हाल को। तो बातचीत का आगाज़ करते हैं बांग्लादेश के इलेक्शंस के हवाले से। बांग्लादेश की opposition party Bangladesh Nationalist Party ने इलेक्शंस का बायकॉट किया। अवामी लीग की हुकूमत ने इलेक्शन करवाए। बड़ी अपोजिशन के हिस्सा ना लेने की वजह से इलेक्शंस में गहमा गहमी नज़र ना आई। तो अब आप इस इलेक्शन की सूरत हाल और इस पूरे मंज़र के ऊपर हमारे नाज़रीन के साथ कैसे शेयर करेंगे अपनी ओपिनियन?
देखिए, बात यह है कि इलेक्शन तो हो गए हैं और उसके रिज़ल्ट्स भी आ चुके हैं, जिनके मुताबिक शेख हसीना एक बार फिर जीत गई, गालिबन पांचवी बार वो जीती हैं और अवामी लीग उनकी पार्टी है जो ज़ाहिर है उनके बाप शेख मुजीबुर रहमान की बनाई हुई पार्टी है। तो गहमा गहमी तो नज़र नहीं आई, चूँकि Bangladesh Nationalist Party BNP जिसको कहा जाता है, जिसको लीड किया खालिदा ज़िया ने एक ज़माने में, दो बार वो प्राइम मिनिस्टर रही थी, तो वो बहरहाल इलेक्शन में उसने हिस्सा नहीं लिया और उन्होंने कहा कि जी क्रैक डाउन किया था हमारे ख़िलाफ़ और हम इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेंगे। तो पूरी दुनिया की निगाहें थी बांग्लादेश पे, क्योंकि बांग्लादेश एक उभरती हुई इकॉनमी है, अच्छा खासा दुनिया में उसका इस वक्त इनपुट है in terms of export of garments और कॉटेज इंडस्ट्रीज़ के सिलसिले में। तो एक अच्छा प्रोग्रेस करने वाला देश है, मगर ये एक मसला वहाँ पे बना। इन दोनों पार्टियों का, अवामी लीग का और बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी की चपकलिश का मामला बड़ा पुराना है। शेख हसीना ने तो यहाँ तक कहा बातचीत करते हुए कि ये एक दहशतगर्द पार्टी है। तो बहरहाल Bangladesh में जमहूरियत की सूरत हाल अच्छी है जनरली। कई बार मार्शल भी आया 1971 में ये मुल्क बना था Pakistan से अलग होके। तो अब तक का अगर इसका पचास बावन साल का सफ़र देखा जाए तो इसमें जमहूरियत रीज़नेबल तरीके से बढ़ रही है, तरक्की भी हो रही है, ख़ास तौर पर अगर हम Pakistan के साथ कंपेयर करें तो। Pakistan की तरह मार्शल की कैफियत भी यहाँ पर रही, उस पर बहरहाल काबू पाया जा चुका है। तो मैं ये समझता हूँ कि इलेक्शन का जो सीन है वो जो था वो गुज़र गया, खामोशी रही, हम टेलीविज़न पे देखते रहे, इंटरनेशनल मीडिया के कैमरे पहुँचे हुए थे और कोई गहमा गहमी नहीं थी, क्योंकि ऑफ कोर्स जब एक बड़ी अपोजिशन पार्टी बाइकआउट कर दे तो क्या गहमा गहमी होगी। अब सूरत हाल ये है कि ग़ालिबन 222 सीटें, कोई ग़ालिबन 300 सीटों की ये असम्बली है, उसमें से 222 सीटें अवामी लीग जीत गई है। बाकी के बारे में बताया जाता है कि छोटी छोटी पार्टियां और एक और अपोजिशन पार्टी भी है छोटी, जिसका नाम मैं भूल रहा हूँ, उन्होंने भी शायद कोई एक दर्जन के करीब सीटें ली हैं। तो अब इस पार्लियामेंट में मज़ा तो नहीं आएगा क्योंकि इसमें कोई बड़ी अपोजिशन ही नहीं है। अवामी लीग अगर इलेक्शन में हिस्सा लेती तो अच्छी बात थी, एक फिर हम कह सकते थे गहमा गहमी की सूरत है, लेकिन गहमा गहमी की कोई सूरत नहीं रही। बारह इलेक्शन हो चुके हैं, शेख हसीना दोबारा प्राइम मिनिस्टर बन चुकी हैं, उनकी पार्टी जैसे तैसे भी इलेक्शन हुए हैं वो जीत के इक़्तिदार में आ चुकी है।
चलिए, शेख हसीना ने अपोजिशन पार्टी को दहशतगर्द पार्टी कहा है, आप इस इल्ज़ाम पर कैसे तबसरा करेंगे? और दूसरी तरफ सूरत हाल यह है कि Pakistan में इमरान खान को रियासत, इमरान खान की पार्टी को रियासत ने दहशतगर्द पार्टी कह दिया है, तो आप साउथ एशिया में इन तमाम इल्ज़ामात के साथ जमहूरी सूरत हाल को कैसे देखते हैं?
देखिए, बात यह है कि जैसा मैंने अभी पीछे जिक्र किया कि शेख हसीना से जब पूछा गया कि आप अकाउंटेबल होंगी, आंसरेबल होंगी अपोजिशन को, तो उन्होंने कहा कि किस को मैं आंसरेबल होंगी, वो तो दहशतगर्द पार्टी है, बल्कि उन्होंने कहा वो तो एक दहशतगर्द ऑर्गेनाइजेशन है। मैं ये समझता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर हसीना शेख की तरफ से ये कहना शायद उसके पीछे ये है कि अवामी लीग यूँ समझती है कि जो नेशनलिस्ट पार्टी है Bangladesh की, उसमें जमात इस्लामी के बहुत सारे लोग हैं। जमात इस्लामी के लोगों ने Bangladesh के क्रिएशन को रेजिस्ट किया था, तो वो उनके पॉइंट ऑफ व्यू से एक दहशतगर्दी की कार्रवाई है। फिर इंटरेस्टिंग बात यह है कि अब जो Bangladesh नेशनलिस्ट पार्टी है उसमें जमात इस्लामी के ही लोग नहीं हैं, बल्कि लेफ़्ट के लोग भी हैं काफ़ी।
जो कि पूरी दुनिया के सियासत में अब चल रहा है कि लेफ़्ट इस्लामिस्ट इकट्ठे भी होते हैं। लेकिन इसके बावजूद मैं ये समझता हूँ कि अवामी लीग की तरफ से या शेख हसीना की तरफ से Bangladesh नेशनलिस्ट पार्टी को दहशतगर्द पार्टी कहना ज़्यादती है। उसका सबब ये है कि बहरहाल वो पार्टी इक़्तिदार में रही है और उनके बहुत बड़ा उनका वोटर बैंक है। अगर ये इलेक्शन में वो बाइकाट ना करते तो हो सकता था कि वो अच्छी खासी सीटें लेके जाते। आ, हो सकता था कि वो शेख हसीना को मात भी दे देते, क्योंकि वो सिटिंग प्राइम मिनिस्टर थी, तो सिटिंग प्राइम मिनिस्टर यानी इनकम्बेंट प्राइम मिनिस्टर के लिए मुश्किल होता है इलेक्शन लड़ना। अगरचे शेख हसीना के क्रेडिट में जाता है कि उनकी हुकूमतों के दौरान इकॉनमी Bangladesh की अच्छी रही, हालात अच्छे रहे। अभी को दो एक साल से इकॉनमी Bangladesh की थोड़ी सी उनके अपने कॉन्टेक्स्ट में, उनके अपने पर्सपेक्टिव में थोड़ी सी डामाडोल है, मगर कोई ऐसा बुरा हाल नहीं है। Bangladesh एक डेवलपिंग नेशंस में एक अच्छा मुल्क देखा जाता है, लेकिन उनका दहशतगर्द कहना ये थोड़ी मेरा ख्याल है ज़्यादती वाली बात है। आपने Pakistan की बात की, इमरान खान की पार्टी को भी Pakistan की जो रियासत है वो दबे लफ्ज़ों में भी और कहीं खुल के भी दहशतगर्द करार देती रहती है, लेकिन उन पे कोई एज सच अभी तक बैन नहीं है इमरान खान की पार्टी पे। तो अब जो आपका एक तीसरा जुड़ा हुआ सवाल है कि साउथ एशिया में जमहूरियत का मुस्तकबिल क्या है, क्या साउथ एशिया में जमहूरियत का मुस्तकबिल ख़तरे में है? तो देखिए, साउथ एशिया का जो सबसे बड़ा मुल्क है भारत है। भारत में तो Democracy बहुत अच्छे तरीके से चल रही है, बड़ी नॉइज़ी है, बड़ी मुश्किल है Democracy भारत में, लेकिन मैं दाद देता हूँ वहाँ के सभी पॉलिटिशियंस को कि वो उसको लड़ते भी रहते हैं जो Democracy का हिस्सा है, मगर इसके साथ साथ वो भारत की Democracy को आगे लेके चल रहे हैं, क्योंकि भारत में अगर ये पावर हंगरी वाला मामला अगर शिद्दत अख्तियार कर जाए तो वो 1.4 बिलियन लोगों का मुल्क है, तो वहाँ तो क्यास बन जाएगा। वहाँ पे देखिए, पूरी दुनिया की तरह पॉलिटिकल पार्टीज़ में, भारत की पॉलिटिकल पार्टीज़ में भी पावर जो स्ट्रगल चलती है वो नेचुरल है, वो पॉलिटिक्स का हिस्सा है, मगर वो इस हद तक नहीं जाती कि लोग एक दूसरे को यानी पॉलिटिकल पार्टीज़ एक दूसरे के गले काटती फिरें या अननेसेसरीली लोगों को जेलों में डाल दिया जाए। भारत में ऐसी सिचुएशन बहुत कम देखने को मिली है। इंदिरा गांधी के इमरजेंसी के दौर के आसपास कोई थोड़ी सी ऐसी सिचुएशन थी। Otherwise prime minister Narendra Modi की दो सरकारें, अब दूसरी सरकार ख़त्म होने वाली है और लगता है कि तीसरी सरकार बनाने में वो कामयाब हो जाएंगे। उनके ख़िलाफ़ जो अपोजिशन है वो हर तरह के हथकंडे बरतती है, मगर इस लेवल पे कभी भी बात नहीं जाती जिस लेवल पे Pakistan में जाती है, Bangladesh में जा हमें नज़र आई।
वैसे भी जनरली इंडिया के अंदर जितने पॉलिटिशियंस हैं उनको अपने मुल्क की सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस जो होती है वो मुल्क के इंटरेस्ट के ऊपर होती है, जो अब वो खुल के कहना भी
जी। नहीं नहीं, वो वो होती है, कुछ की नहीं भी होती, अपनी वो पावर पॉलिटिक्स में वो बाज़ मुल्क के इंटरेस्ट भूल भी जाते हैं। ये हम अमेरिका में भी देखते हैं, ये हम कनाडा में भी देखते हैं। ये जमहूरियत का या पावर पॉलिटिक्स का एक हिस्सा सा बन गया हुआ है। मगर भारत के अंदर Democracy मेच्योर है, इतनी मेच्योर है कि वहाँ पे Democracy के तहत चलने वाले सारे इदारे फंक्शनल हैं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। अब बड़ा मुश्किल है भारत में कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को इस तरह की कोशिश करें कि पुलिस के ज़रिए या पैरामिलिट्री के ज़रिए, जिस तरह हमने Bangladesh में अपोजिशन का ऑपरेशन देखा, अक्टूबर में एक वहाँ पे प्रोटेस्ट हुए थे Bangladesh में, खैर वो प्रोटेस्ट भी ओवर द बोर्ड थे, उसके बाद बहुत क्रैकडाउन हुआ, लेकिन भारत में फार्मर्स प्रोटेस्ट हुए, बहुत कुछ वाक़यात हमने देखे हैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के नौ दस साल में, मगर कभी इस तरह का क्रैकडाउन नहीं हुआ। इसकी वजह से जमहूरियत चल रही है। अच्छा, Pakistan में भी जो है सिचुएशन बड़ी ही वॉलेटाइल है। जैसा आपने जिक्र किया prime minister former prime minister Imran Khan और उनकी पार्टी के ख़िलाफ़ जो अब रियासत का एक नैरेटिव है, हालांकि उनकी पार्टी और वो ख़ुद इसी रियासती ढांचे यानी इस्टेब्लिशमेंट के सबसे बड़े वो चहेते होते थे, लेकिन आजकल वो 9 मई 2023 के वाक़या के बाद एक सॉर्ट ऑफ अ दहशतगर्द के तौर पर उनकी पार्टी को देखा जा रहा है। किन की निगाहों में? एस्टेब्लिशमेंट की निगाहों में। इमरान खान के सपोर्टर काफ़ी बड़ी परसेंटेज में है। मैं इमरान खान की पॉलिटिक्स और उनके स्टाइल से बिल्कुल एग्री नहीं करता, लेकिन ये रियलिटी भी है, हमें कनाडा में बैठ के भी महसूस होता है कि इमरान खान की ग्राउंड पे बहुत बड़ी सपोर्ट है। अब इमरान खान या उनकी पार्टी को दहशतगर्द जमात कह देना, अगरचे Pakistan में ऐसा अभी तक खुल के नहीं कहा जा रहा, कभी कहते हैं, कभी चुप हो जाते हैं, फिर जब कभी क्रैकडाउन होता है तो वो अलग सूरत हाल होती है। लेकिन बुनियादी जो आपका सवाल है कि जमहूरियत का मुस्तकबिल साउथ एशिया में, तो मैं नहीं समझता कि इवन जमहूरियत का मुस्तकबिल Bangladesh में भी कोई बहुत ख़तरनाक है। ये एक एक समझिए ट्रांजिट सिचुएशन है, ये एक अबूरी सा ज़माना है, ये गुजर जाएगा। हाँ, Pakistan में जमहूरियत का मुस्तकबिल ज़रूर ख़तरे में था, है और शायद रहेगा, वो उनके माइंडसेट की वजह से।
Process, democracy is a process, और इस प्रोसेस में से जैसे आपने कहा कि इंडिया बहुत प्रिविलेज्ड रहा है कि इंडिया में हमेशा Democracy बहुत लंबे अरसे तक रही, जिसकी वजह से शायद, जिसकी वजह आप आपसे बल्कि मैं ये भी सवाल करना चाहती हूँ कि इसकी वजह रवायत पसंदी है या इसकी वजह जो है वो इंस्टीट्यूशनल रिस्पेक्ट का होना है? यानी अवेयरनेस है या रवायत पसंदी है?
नहीं, रवायत पसंदी का तो इससे कोई ताल्लुक नहीं, अवेयरनेस से इसका ताल्लुक है। और इसके साथ साथ भारत के जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो बड़े फंक्शनल हैं, उनको काम करने दिया जाता है। वो अब इतने स्ट्रॉन्ग इंस्टीट्यूशंस कि अगर पॉलिटिकल पार्टीज चाहें भी उनको करप्ट करना तो वो कर नहीं पाएंगे। हमने माजी में देखा, जैसे मैंने इमरजेंसी इंदिरा गांधी के ज़माने की एक मिसाल दी, उसको इमरजेंसी के एक्ट को वो वाहिद एक बीच में रखना आया 47 से अब तक थोड़े अरसे के लिए, जिसने Democracy को थोड़ा सा डामाडोल करने की कोशिश की बहुत थोड़े अरसे के लिए, और भारत के इंस्टीट्यूशंस ने उस कोशिश को कतई पसंद नहीं किया। तो भारत के इंस्टीट्यूशंस जो हैं, Democracy के इंस्टीट्यूशन हों, ब्यूरोक्रेसी के हों, जुडिशरी के हों, आर्मी के हों, वो सब अपनी अपनी हदूद के अंदर रहते हैं, अपना काम करना जानते हैं, ना दूसरे की हद में दाखिल होते हैं और ना दूसरे को अपनी हद में दाखिल होने देते हैं। तो ये एक बहुत बढ़िया है भारत की जो Democracy है। सम टाइम मुझे अमेरिका, इवन कनाडा के जो इश्यूज़ हैं उनसे भी बड़ी मजबूत दिखती है, क्योंकि इतनी बड़ी पॉपुलेशन के साथ, इतने इश्यूज़ के साथ, डाइवर्स इश्यूज और डाइवर्स लोगों के साथ चल रहा है, बड़ा अच्छा।
इतनी डाइवर्स भी और बहुत डाइवर्स चलिए अब हम Pakistan की तरफ आते हैं। Pakistan में फरवरी 2024 को होने वाले इलेक्शंस का मुस्तकबिल फिर डामाडोल है, जो कि कितने अरसे से यही सिलसिला चला आ रहा है। तो अब अब की बार इसकी कोई ख़ास वजह आपको समझ में आती है? और इसके साथ साथ Pakistan की सुप्रीम कोर्ट ने सियासतदानों की ताहयात ना अहलियत वाला फैसला मुस्तरद कर दिया है। अब आप इस फैसले पर तबसरा कीजिए कि पहले तो ये फैसला जो है ये होना और फिर उसके बाद उसका इस मौके के ऊपर मुस्तरद किया जाना, इससे आप क्या मुराद लेते हैं?
देखिए, दोनों तीनों बातें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जो आपने की। पहली बात तो Pakistan में जो फरवरी में एंटीसिपेट किए जा रहे हैं, अब मैं यही कहूँगा कि एंटीसिपेट किए जा रहे हैं। पहले कोई दो तीन हफ्ते पहले लगता था कि शायद ये हो ही जाए, लेकिन अब लगता है कि बहुत सारी पार्टियां भी कह रही हैं दबे दबे लफ्ज़ों में कहीं और कहीं खुल के कि जी इलेक्शन मुलतवी कर दिए जाएं। हालांकि ये जो केयर टेकर गवर्नमेंट है, इनका काम था कि नब्बे दिन के अंदर इलेक्शन कराती और चली जाती। नब्बे दिन तो ऑलरेडी गुजर चुके हैं। अब इलेक्शन की जो तारीख है आठ फरवरी है। अब जो Pakistan के पॉलिटिकल हालात हैं, जो हम Pakistan से सुन रहे हैं ख़बरें, जो तजज़िए वहाँ से आ रहे हैं, वो ये बताते हैं कि शायद किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को सूट नहीं कर रहा कि ये आठ फरवरी को हो जाए इलेक्शन। यहाँ तक सुना कि मौलाना फ़ज़लुर रहमान जो इमरान खान की पार्टी के ख़िलाफ़ एक बड़ी टक्कर है खैबर पख्तूनख्वा के सूबे में, जहाँ पे इमरान खान की पार्टी को काफ़ी का, काफ़ी स्ट्रॉन्ग होल्ड है। मौलाना फ़ज़लुर रहमान की पार्टी के कुछ लोगों की तरफ से भी इशारे आए हैं कि जनाब ये इलेक्शन पोस्टपोन कर दिया जाए, सिक्योरिटी की सूरत हाल हमारे सूबे में अच्छी नहीं और सर्दी बहुत बढ़ रही है, तो इस तरह के बहाने। अभी पिछले हफ्ते Pakistan के सेनेट में कोरम भी पूरा नहीं था, सिर्फ चौदह सेनेटर गालबन थे। वहाँ पे एक करारदाद नुमा बिल पेश हुआ या करारदाद पेश हुई कि जी इलेक्शन को मुलतवी कर दिया जाए। वहाँ पे पीपल्स पार्टी के भी एक दो सेनेटर थे, पीटीआई के सेनेटर भी थे, आ, वो भी नहीं बोले इसके ख़िलाफ़। अच्छा, फिर जो Pakistan में पावर जो स्ट्रगल है या ये जो रस्साकशी है या पावर हंगर जो है, उसमें वहाँ के मुबस्सरीन ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ Pakistan आए थे लंदन से, कुछ इस तरह की डील जो उनकी अंडरस्टैंडिंग चली, डील ना कहिए तो अंडरस्टैंडिंग कह लेते हैं, फ़ौज के साथ हुई कि उनको साफ हमवार रास्ता मिलेगा, चूँकि उनके साथ वाकई ज़्यादती हुई थी 2017-2018 में, उनको काफ़ी हमवार रास्ता मिल गया। अब जो सुप्रीम कोर्ट का भी फैसला गालबन कल ही आया है, उसमें भी कह दिया गया जी कि ताहयात जो नाअहली थी पॉलिटिशियंस की वो ख़त्म, वो हम समझते हैं गैर मुनासिब फैसला था। तो उसमें सबसे ज़्यादा जो जद पे आते थे वो नवाज शरीफ आते थे, तो उनकी जान बख्शी हो गई वहाँ पे। अच्छा, इसके बावजूद सबका ये ख्याल है कि चूँकि इमरान खान को बहुत ज़्यादा मदद दी थी इस्टेब्लिशमेंट ने 2018 के दौरान इक़्तिदार में आने के हवाले से, और फिर वो काफ़ी नाअहल साबित हुए अपनी हरकतों की वजह से, तो अब वो नवाज शरीफ की शायद फ़ौज से ये भी अंडरस्टैंडिंग थी कि भाई इसका यानी इमरान खान का और इसकी पार्टी का भी कोई बंदोबस्त किया जाए। अब इमरान खान का बंदोबस्त तो हुआ है, वो जेल में बैठा हुआ है बेचारा, जो भी है, मेरे हिसाब से जेल में बैठना तो उसको रखना मुनासिब नहीं है। अगरचे नवाज शरीफ को भी जेल में रखना बहुत ज़्यादती थी जो इमरान खान की कारस्तानी थी फ़ौज की मिली भगत के साथ। तो अब अगर फ़ौज की मिली भगत के साथ अगर ये भी करें, नवाज शरीफ ये करें, तो ये भी ज़्यादती है।
ये ये सब पॉलिटिकल प्रोसेस के दरअसल नाअहल होने की निशानदेही है। और फिर मुझे मुझे ऐसा लगता है, आप मुझे इस पे बल्कि हमारे साथ शेयर कीजिए, एजुकेट कीजिए हमें इस पे कि अगर फेसेस वही हैं, पावर वही उन्हीं चंद लोगों में है जो कि बार बार फेलियर हो रहा है, तो आखिर मसला फिर क्या है? फिर ठीक है, फिर फिर ये भी बात ठीक है कि इलेक्शंस की ज़रूरत ही क्या है इतना, जबकि मुल्क पहले ही दिवालिया हो रहा है, तो इतना खर्चा करने की, इतना पूरा वो एक हंगामा करने की ज़रूरत ही क्या है?
देखिए, फेसेस से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, फेसेस बिलाशुबा वही रहे, पूरी दुनिया में ऐसा होता है। हम जो बाइडन को देख रहे हैं, जो बाइडन पॉलिटिक्स में मेरे ख्याल को फोर्टी सेवन प्लस ईयर से हैं, तो मतलब कभी वो वाइस प्रेसिडेंट रहे हैं, सेनेटर रहे हैं, आज प्रेसिडेंट हैं, कल क्या होंगे हमें पता नहीं। तो आ, हमारे ट्रूडो साहब हैं, दस साल से ऑलमोस्ट यहाँ बैठे हुए हैं, इनके बाप थे, पहले प्राइम मिनिस्टर थे कनाडा के, राहुल गांधी हैं, पूरी उनका जो पूरा उनका परिवार है वो रहा है। असल बात अहलियत की है और प्रोसेस की है। Pakistan में मुझे कोई मसला नहीं है, नवाज शरीफ ही रहें, शहबाज शरीफ रहें, उनके बच्चे रहें, जरदारी साहब हों, उनके उनका बेटा हो, अहलियत तो हो। अच्छा, अब देखिए नवाज शरीफ के हवाले से मुझे इतना अंदाज़ा है कि उन्होंने सीखा है, उनमें काफ़ी अहलियत आई है, भले से उनकी फैमिली के अंदर वो वाली अभी अहलियत ना आई हो। अब देखिए पूरी दुनिया की Democracy ऐसी है, आप नेपाल देख लीजिए, आप कोई भी देश उठा के देख लीजिए, उन्नीस बीस के फ़र्क के साथ फैमिलीज़ या जो पॉलिटिकल लेगेसी रखने वाले ख़ानदान होते हैं वो चंद एक होते हैं, लेकिन एटलीस्ट गुड गवर्नेंस तो हो ना। हम ये अरब मुल्कों में देखते हैं, वहाँ तो खैर Democracy नहीं है, लेकिन वो ख़ानदान तो एक ही है, लेकिन वो वो मतलब सऊदी अरब हो, यूएई हो, वो उन मुल्कों को अच्छे तरीके से चला रहे हैं, आगे लेके जा रहे हैं।
कुछ ना कुछ बेहतरी होनी
हाँ, वो कुछ ना कुछ नहीं बल्कि बहुत ज्यादा बेहतरी आप लोग एक्सपेक्ट करते हैं।
होनी, इनपुट होनी बहुत जरूरी है, यानी जो भी पावर में आता है, regardless of the flaws, regardless of the challenges, आपका अवाम के लिए इनपुट क्या है, शायद ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है।
बहुत जरूरी। जी, ये ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। फिर फिर अहलियत हो, जैसा मैंने कहा। अब Pakistan में प्रॉब्लम ये है कि वो प्योर पावर हंगरी वाला मामला है, पावर स्ट्रगल है, और उसमें एक खौफ भी है, बहुत बड़ा खौफ होता है। अब देखिए इमरान खान जब इक्तदार में थे तो उन्होंने अपोजिशन को बुरी तरह क्रश किया, पीपल्स पार्टी हो उनके साथ ज़्यादतियाँ की, मुस्लिम लीग नवाज़ के साथ ज़्यादतियाँ की, ऑल ऑल दो उन्होंने ये सब ज़्यादतियाँ अपनी मर्ज़ी से भी की और फ़ौज के फ़ौज को खुश करने के लिए भी की, फ़ौज चाहती थी ऐसा। अब फ़ौज चाहती है कि इमरान खान और उनकी पार्टी के साथ ज़्यादती हो, अब वो हो रहा है। अब फियर यही है कि भाई जो कल कलां को जिसकी पक्की गवर्नमेंट बनेगी, चाहे वो पक्की गवर्नमेंट साल के लिए हो या दो साल के लिए हो, वो भी फिर जिसकी भी होगी वो अपने ओपोनेंट्स के साथ ज़्यादतियाँ करेगी, जेल में डालेगी, नैब में मुकदमात बनाएगी, जिस तरह अब इमरान खान को डेढ़ सौ से ज़्यादा मुकदमे डील करने पड़ रहे हैं। तो ये जो इन्होंने अब मेडिसिन बनाई है Pakistan के पॉलिटिशियंस ने फ़ौज के साथ मिलके, ये फिर इनको खुद टेस्ट करनी पड़ती है।
ये मेडिसिन से ज़्यादा मुझे लगता है कि इन्होंने एक ये डिलेमा है, this is power dilemma कि आपने आपस में ही, यानी आपको वर्ल्ड वर्ल्ड के ऊपर स्टेज की तो क्या वो होगी परवाह, आपने अपने घर के अंदर ही ऐसी सिचुएशन कर दी है कि कोई ऊपर निकल ही ना सके। यानी अब किसी को कोई ख़तरा नहीं क्योंकि हर किसी को हर एक से ख़तरा है। अब मसला कोई नहीं है क्योंकि हर कोई मसले का शिकार है। यानी पावर हंगर के साथ साथ मुझे लगता है कि ये एक एटीट्यूड Democracy के अगेंस्ट ये बिल्कुल प्रोसेस जा रहा है जिसमें होपलेसनेस ज़्यादा लगती है। आप क्या कहेंगे इस पे?
होपलेसनेस तो है ही है, इसके साथ साथ Pakistan के पॉलिटिशियंस का मामला ये कि बड़े शॉर्ट साइटेड हैं, एक दो को छोड़ के। जरदारी साहब समझते हैं चीज़ों को, मगर वो भी जो आपने बात की कि वो भी इंटरनेशनल सीन की कोई बात नहीं सोच सकते, चूँकि पहले तो अपनी कुर्सी पक्की हो, उस खौफ के जाल से बाहर आए कि भाई कल कलां को फिर ओपोनेंट आ गया तो उसने जेलों में डाल देना है। तो वरना मतलब जरदारी साहब की सियासत से मैं एग्री ना भी करता हूँ तो वो दुनिया को भी समझते हैं, Pakistan की सियासत को भी समझते हैं। नवाज शरीफ बहुत मेच्योर हो चुके हैं, शहबाज शरीफ भी चीज़ों को समझते हैं, आ, लेकिन वहाँ पे ऐसी वो खींचातानी है, कोई बहादुर रवैया ही नहीं बनता। हाँ, मतलब नवाज शरीफ ने कई बहादुरी के इकदाम किए, चैलेंज किया फ़ौज को, नतीजा ये हुआ कि या जेल में गए या मुल्क से बाहर भागना पड़ा। अब ये मेरा ख्याल है Pakistan की इस्टेब्लिशमेंट को, टॉप ब्यूरोक्रेट्स को और टॉप पॉलिटिशियंस को बैठ कर सोचना होगा कि क्या वो Pakistan को इसी म्यूजिकल चेयर में ही आगे लेकर जाते रहें, देखना चाहते हैं, जाते देखना चाहते हैं, या फिर इसको ठीक करना चाहते हैं। क्योंकि अब जो Pakistan के सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक हालात हो चुके हैं वो मज़ीद इनको छूट देने के लिए तैयार नहीं है। तो अब ये अगर नहीं ये होश के नाखून लेते Pakistan के तमाम stake holders, they all are already in trouble, they will be in more trouble.
जब आपकी एनार्की की सिचुएशन, पॉलिटिकल एनार्की इस हद तक बढ़ जाए तो फैशिस्ट माशरा जो है वो जन्म लेता है, जिसके अंदर के ब्रेक डाउन का, जैसे कहते हैं ना कि नर्वस ब्रेक डाउन, तो पॉलिटिकल फेलियर दरअसल nervous break down of the रियासत होता है। चलिए अब Maldives की तरफ चलते हैं, तीन मिनिस्टर्स के गैर जिम्मेदाराना बयानात की तरफ, जिन्होंने भारत Maldives ताल्लुकात को दाव पर लगा दिया। हमारे व्यूअर्स को बताइए कि इन मिनिस्टर्स ने इतनी गैर जिम्मेदाराना बयानात और इतनी गैर जिम्मेदाराना हरकत, पॉलिटिकल हरकत क्यों की?
ये तीनों रिलेटिवली यंग मिनिस्टर्स हैं, दो ख़वातीन हैं, एक मर्द, डिप्टी मिनिस्टर्स हैं, दो दो ख़वातीन, एक गालिबन को ट्रांसपोर्टेशन के मिनिस्टर हैं। छोटा सा मुल्क है Maldives, जिसको हम उर्दू हिंदी में Maldives भी बोलते हैं और इंग्लिश में Maldives लिखा जाता है। ये कोई अगर गूगल करें तो छोटे छोटे, बहुत छोटे छोटे जो शायद एक हज़ार के करीब जो आइलैंड्स हैं उनसे बना हुआ ये एक छोटा सा मुल्क है। इसका जो ज़्यादा बड़ा बिज़नेस है वो टूरिज़्म का है और सबसे बड़ी टूरिज़्म जो है वो भारत से होती है उनको। अब मैंने इस पे बहुत रिसर्च की, एक इस पे मैं अलग से व्लॉग भी रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो इन मिनिस्टर्स ने, यंग मिनिस्टर्स हैं, जो हरकत की है वो शायद ये है कि ये कोई ऐसी आइसोलेटेड हरकत नहीं है। जो उनके नए प्रेसिडेंट आए हैं, मोहम्मद मोइज़ो शायद उनका नाम है, उन्होंने आने के बाद एक तकरीर की थी जिसमें उन्होंने कहा था, अपने इलेक्शन कैंपेन में भी उन्होंने कहा था इंडिया आउट। तो चूँकि इंडिया की वहाँ पे मिलिट्री प्रेजेंस बड़े सालों से है, इंडिया के पास ही है ये जजीरा, जजीरों का एक छोटा सा मुल्क, तो वही अरेबियन सी में है, तो इंडिया पे इनका बहुत दारोमदार है टूर टूरिज़्म के बिज़नेस के हवाले से भी और भी सिक्योरिटी के हवाले से भी और भी बहुत सारे मामलात के हवाले से। लेकिन ये जो है ना हरकत इन तीनों मिनिस्टर्स की, ये इनफैक्ट इनके प्रेसिडेंट और इनके मिनिस्टर चाइना के करीब जाना चाह रहे हैं। और ये Maldives में पहली बार नहीं हुआ, पहले भी हुआ कि चाइना का यहाँ पे शिकंजा बढ़ा तो इंडिया के शिकंजे से आए। एक ज़माना ऐसा था, हमारे एक दोस्त थे, मैं नाम नहीं लूँगा, जो कनाडा में होते थे कौंसल जनरल इंडिया के, तो वो Maldives में एम्बेसडर लग के चले गए। तो मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, तो मुझे उन्होंने Maldives से एक टेक्स्ट किया, मैंने कहा सर क्या हाल है, कैसी चल रही है एम्बेसडरशिप? कहने लगे भाई बात यह है कि एक तरफ सऊदी अरब का सलाफ़ी इस्लाम यहाँ पे आगे आ रहा है, दूसरी तरफ से चीन का पैसा आ रहा है, तो एक अजीब सा मलगूबा है ये मुल्क भी। अच्छा, फिर वो मुझे याद है ये बात कोई शायद छः साल पुरानी होगी। फिर उसके बाद हुकूमत बदली, ऐसे सदर आए वहाँ पे जो प्रो इंडिया थे। अच्छा, अब मतलब देखिए, pro India, anti India, pro China, anti China, ये मसले का हल नहीं है। मसले का हल ये होता है कि जो भी देश हो वो अपने मुफाद के लिए काम कर रहा है या नहीं कर रहा। अब चीन इनसे दूर है, भारत बिल्कुल करीब है। अब चीन ने तो इनको टूरिस्ट नहीं भेजने। चाइना बड़ा स्मार्ट मुल्क और चाइनीज़ भी बड़े स्मार्ट हैं। चाइनीज़ ऐसे इलाकों में नहीं जाते टूरिज़्म करने जहाँ पे इस्लाम का बोलबाला हो। अब वो जाते हैं फ़न के लिए जाते हैं, उनको शराब मिले, वो बीचेस में नंगे नहाएं फिरें, मतलब एंजॉय करने के लिए जाते हैं। टूरिज़्म काहे की होती है। अब वहाँ पे Maldives में धीरे धीरे इस्लामाइजेशन बढ़ती चली जा रही है। मैंने अपने दोस्त एम्बेसडर की बात की थी, तब तो सलाफ़ी इस्लाम था, अब वो सऊदियों ने सलाफ़ी इस्लाम, वहाबी इस्लाम की मदद करना टोटल बंद कर दी। अब वो खुद मॉडर्नाइजेशन के रास्ते पे हैं। अब सऊदी तो मॉडर्नाइजेशन के रास्ते पे हैं, ये जो हैं ये अब ना उसमें फंस गए हैं वहाबी इस्लाम में खुद से ही।
अब एक तरफ ये वहाबी इस्लाम में फंस गए, दूसरा तरफ से जो Maldives के पॉलिटिशियंस हैं इनको चाइना का पैसा नज़र आता है। यानी एक तरफ से ये बड़े पक्के नमाजी परहेजगार मुसलमान मुसलमान हो जाते हैं, दूसरी तरफ से पैसे के चक्कर में भी ये फिर ना एक लम्हे में ख़रीदे जा सकते हैं। अब वो अब इन इन पॉलिटिशियंस को एक है मिस शाना है, एक कोई ख़ातून है, उनका नाम है गालबन मेलशा, समथिंग लाइक that. अच्छा, इनके Twitter अकाउंट पे जाएं तो इनके कुछ चंद सौ से चंद हज़ार इनके फॉलोअर्स हैं, छोटा सा मुल्क है। और उनकी Twitter लाइन पे आप देखिए इन सब पॉलिटिशियंस की और इवन इनके प्रेसिडेंट की भी, तो वो चाइना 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 चाइना, चूँकि वो चाइना का कोई विजिट भी कर रहे हैं इनके प्रेसिडेंट जो हैं, तो वो चाइना चाइना चाइना। अच्छा, फिर चाइनीज़ जो हैं वो इनको भड़काते हैं इंडिया के ख़िलाफ़, तो वो ये ट्वीट्स भी रीट्वीट्स कर रहे होते हैं। यानी इतने ये नलायक किस्म के हैं कि इनको डिप्लोमेसी नहीं आती इन पॉलिटिशियंस को, इनकी पूरी सरकार को। अब नतीजा ये हुआ कि भारत ने एक्चुअली जब ये हुआ कि जब मिस्टर मोइज़ो आए तो उन्होंने भारत के साथ जो मिलिट्री के एग्रीमेंट थे वो ख़त्म किए, भारत की जो मिलिट्री प्रेजेंस थी वो वहाँ से निकाल बाहर की। उसके बाद पिछले हफ्ते गालबन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, वो जो एक भारत की यूनियन टेरिटरी है, मुझे अक्सर प्रोनाउंसिएट करने में दिक्कत होती है, लक्षद्वीप गालबन उसका नाम है, जो बिल्कुल पास है भारत से 150 मील के फासले पर बताया जाता है। वहाँ पे भी कई छोटे छोटे वो हैं आइलैंड्स हैं। तो प्राइम मिनिस्टर मोदी वहाँ पे गए तो उन्होंने तारीफ़ की कि भाई यहाँ लोगों को आना चाहिए टूरिज़्म के लिए। अब वो भारत की वो जो यूनियन टेरिटरी है वो Maldives की यूनियन, वो जो देश है Maldives का, उससे कुछ ज़्यादा दूर नहीं है। अब वो जैसे कहते हैं ना, इन Maldives के तमाम पॉलिटिशियंस को, प्रेसिडेंट से लेके सारे लोगों को वो जैसे मिर्चें लग गई। उन्होंने Twitter पे तीन चार दिन से ना ये हंगामा मचाया हुआ है कि जी जो हमारा Maldives है वो आ, वो जो लक्ष्य वीप
Lakshadweep,
Lakshadweep something like that, मैं मैं उसको प्रोनाउंसिएट करने हाँ।
something like that, उसको पैरेलल, वो ये उनका ये ख्याल है कि वो एक पैरेलल टूरिस्ट प्लेस के तौर पे, क्योंकि Maldives को पनिश करने के लिए किया जा रहा है, और ये उसकी Maldives की जगह अब वो जो है लक्षद्वीप वो बनेगा टूरिस्ट रिजॉर्ट।
किया जा हाँ, वो देखिए, वो इंडिया की यूनियन टेरिटरी है, मतलब अरसा दराज से यूनियन टेरिटरी है। अब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी तो इंडिया फर्स्ट का जो है उनका नैरेटिव वो तो हमेशा से है। अब उन्होंने यकीनी तौर पर उनके बात मन में भी ये बात आई होगी कि भाई ये Maldives वाले अगर इतने ही थैंकलेस लोग हैं। हमने इनको इतना सपोर्ट दिया, वहाँ पे इतने बड़े बड़े डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स किए। अगर इसके बाद भी ये इनकी पॉलिटिकल कैंपेन का नारा है इंडिया आउट, तो वो उन्होंने कुछ नहीं उनको बुरा भला कहा, सिंपल एक मैसेज दिया कि अपने ही यूनियन टेरिटरी में गए, लक्षद्वीप में गए और वहाँ जाके उन्होंने टूरिज्म को प्रमोट करने के एक तो वीडियो बनाए। अब वहाँ पे वो इतने मेच्योर हैं सारे के सारे उनके पॉलिटिशियन, वो जैसे भड़क उठे, मिर्चें लग गई उनको और वो सा। अच्छा, अब उसके नतीजे में उन्होंने एक दो ऐसी भी स्टूपिड ट्वीट्स दी, हिंदुइज्म के ख़िलाफ़ ट्वीट्स दी, प्राइम मिनिस्टर मोदी को जोकर तक कहा, टेररिस्ट तक कहा और फिर कह दिया कि ये टेररिस्ट Israel के ये हैं दोस्त हैं।
मैं इसी तरफ आने वाली थी कि हिंदुइज़्म और Israel दोनों के ख़िलाफ़ जो इतनी ट्वीट्स हो रही हैं और इतनी ज़्यादा दुश्मनी का इजहार हो रहा है, तो गोया ये दरअसल इसकी वजह जो है, इसकी बिहाइंड द सीन इसमें चाइना की चाइना को खुश करना जो है वो मकसूद है।
जी। नहीं, देखिए, चाइना इस बात से भी खुश नहीं होगा। चाइना की Israel के साथ कोई मुखासमत नहीं है, कोई लड़ाई नहीं है। चाइना के तो बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं Israel के साथ। देखिए, चाइना के बारे में बहुत हम बातें कर सकते हैं। चाइना मतलब हिपोक्रेसी का भी मुजाहरा करता है, वो सारी देश करते हैं। जब वो यूनाइटेड नेशन में जाके हाफिज़ सईद को बचा लेता है, वो उनके अपने पॉलिटिकल इंटरेस्ट होते हैं। लेकिन ये बात तय है कि चाइना कभी भी इस्लामिक एक्सट्रीमिज़म, टेररिज्म को कभी भी इंडोर्स नहीं करेगा। ठीक है, वहाँ पे वो कर लेता है पॉलिटिकली जाके। चाइना के अपने अंदर जो मुसलमानों का देश है सिनकियांग का, वहाँ दो मिलियन के करीब जो है ना मुसलमान, वो सॉर्ट ऑफ कंसंट्रेशन कैंप में रहते हैं। उनको रिहेबिलिटेट किया जाता है चाइनीज़ ज़ुबान में। अच्छा, अब ये जो है पाँच लाख लोगों की आबादी वाला मुसलमान अक्सरियत में रहते हैं, Maldives जो जजीरों का एक मुल्क है, चाइना और चाइनीज़ कभी भी इनके इस्लाम ब्रांड को पसंद नहीं करेंगे दिल से। चाइनीज़ तो यहाँ कनाडा में जो रहते हैं, मैं उनसे डील करता हूँ, वो मतलब Pakistan चाइना की दोस्ती की हम बड़ी बात करते हैं, वो पाकिस्तानी इस्लाम को सख्त नापसंद कनाडा में रहने वाले चाइनीज़ करते हैं।
देखिए, वैसे भी जो रिलीजियस बिलीफ्स होते हैं इनके ऊपर कंसेंसस होना बहुत मुश्किल बात होती है। उसका हल ये होता है कि हर एक को स्पेस दी जाए। तो चाइना किसी भी रिलीजन के अंदर, क्योंकि उनका कम्युनिज्म बहुत स्ट्रांग रहा है, तो वो हमेशा अगेंस्ट ही रहे हैं किसी भी रिलीजियस स्प्राउट को नर्चर करने के।
देखिए, वो बात आपकी ठीक है, वो बात अपनी जगह पे, लेकिन अगर हम प्रिसाइजली अब इस मसला को देखें, अब इस मसला पे चाइना ठीक है, उनका जो मालदीवियों का जो इस्लाम है उसको भी थोड़ा सा वो प्रवोक कर देगा, क्योंकि उनके स्ट्रेटजिक इंटरेस्ट है सी में।
उन्होंने टूरिस्ट तो अपने भेजने नहीं है, एक तो दूर हैं वो इनसे बहुत, दूसरा ये है कि वो टूरिस्ट भेज के वहाँ करना क्या, उनके अपने पास चाइना के पास बड़ी अच्छी ज़बरदस्त टूरिस्ट डेस्टिनेशंस हैं और चाइनीज़ ज़्यादातर यूरोप की टूरिज़्म को प्रेफर करते हैं। अच्छा, अब वहाँ पे इन जो जो मालदीवियन पॉलिटिशियंस का मसला है, इनको तो पैसा नज़र आता है ना, किसी को कोई दस मिलियन का कोई प्रोजेक्ट मिल जाएगा, कोई चाइना के वहाँ प्रोजेक्ट ही लगने हैं ना, तो उनको तो उसमें से वो पैसा आ जाएगा, ठीक है, उसकी वजह से वो अपना इस्लाम बेचने को तैयार बैठे हुए हैं। वो मतलब देखिए, सबसे अहम बात अभी आपने जिक्र किया कि ये जो है साउथ एशियन मुसलमानों में ये क्यों रुझान है कि हिंदुओं को और यहूदियों को नफ़रत के निशाने पर रखा जाए, इसलिए कि साउथ एशियन मुसलमान ठीक से खुद मुसलमान है ही नहीं, इनका इस्लामिक सिविलाइजेशन या अरब सिविलाइजेशन से कोई लेना देना ही
यानी हमें ये भी देखना, ये बहुत डिटेल्ड गुफ्तगू है, फिलोसॉफिकल कि कल्चर डिफरेंट होता है, सिविलाइजेशन डिफरेंट है,
नहीं। मैं इसको थोड़ा सा टोकता हूँ आपको, नहीं मैं मैं इसमें ज़रा इस, इस, इसमें कल्चर डिफरेंट है, डायनामिक्स डिफरेंट है। मैं इसमें की थोड़ी तफसील में जाना चाहूँगा। बहुत सारे लोग पाकिस्तानी इंडियन मुसलमान यूएई में, कतर में काम करते हैं, सऊदी अरब में, उनको पता है मैं ये क्या मैं क्या कह रहा हूँ। उनको वहाँ पे को ठीक से मुसलमान नहीं समझा जाता, उनको यही होता है कि यार ये पता नहीं आए हुए हैं तो ये अपने बस काम से काम रखें, मस्जिदें हमारी बेशक नमाज पढ़ते आते रहें, वेलकम, लेकिन इससे ज़्यादा बकबक ना करें, ये बकबक नहीं कर सकते वहाँ पे, ठीक है। अभी साउथ यूएई के एक बड़े ही इंपॉर्टेंट बिजनेसमैन हसन सजवानी जी ने, मैं उनकी बहुत कदर करता हूँ, उन्होंने कल ही ट्वीट दिया, उन्होंने कहा है कि मुस्लिम ब्रदरहुड सबसे बड़ा ख़तरा है सिविलाइजेशंस को, और ये यूएई में हम इनको रहने नहीं देंगे मुस्लिम ब्रदरहुड वालों को। ये अभी कल ट्वीट दी है, बिलियनर्स हैं हसन सजवानी जी। अच्छा, मकसद ये है कि ये जो अरब सिविलाइजेशन का इस्लाम है वो है खरा और सच्चा इस्लाम। ये जो हमारी दुनियाओं के लोग हैं ना, साउथ एशिया के लोग, और फिर ये इंडोनेशिया, और ये जो इस्लाम के नाम पे इस्लाम से ज़्यादा यानी शाह से ज़्यादा वफादार बने फिरते हैं, इनको कोई घास डालने के लिए तैयार नहीं है।
और ये ज़्यादा मिक्सचर रिलीजन रिलीजियस बिलीफ्स भी मिक्सचर हो गए हुए हैं जियोग्राफिकल बाउंड्रीज़ के साथ। यानी जो बात मैं करना चाह रही थी वो दरअसल ये थी कि कल्चरल एक्सप्रेशन और रिलीजन का एक मलगूबा सा बन गया हुआ है, जिसकी वजह से ना रिलीजन क्लियर है ना कल्चर क्लियर है। हालांकि कल्चर जियोग्राफिकल बाउंड्रीज़ के साथ ही होता है और रिलीजन एक स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस है। आप बियॉन्ड जाने के लिए स्पिरिचुअल पाथ के ऊपर चलते हैं, ना कि आप उसका एक कोई फंडामेंटल उठने बैठने का, चलने का, बोलने का, खाने का, पीने का, यानी आप अपने आप को इतना ज़्यादा आइसोलेटेड कर लेते हैं कि फिर बड़ा मुश्किल हो जाता है।
देखिए, ये बहस खाम खा की इधर उधर चली जाएगी। रिलीजन जो होता है बुनियादी तौर पर उसके कई एस्पेक्ट्स हैं आज के ज़माने में। पॉलिटिकल एस्पेक्ट है, ठीक ठाक पॉलिटिकल एस्पेक्ट है। पॉलिटिकल एस्पेक्ट नेगेटिव भी है, जैसे पॉलिटिकल इस्लाम की शक्ल में हम देखते हैं। पॉलिटिकल जो एस्पेक्ट है अरब में इस्लाम का वो पॉजिटिव है, क्योंकि वो उनका अपना दीन है, वो उसको मैनेज कर सकते हैं, हैंडल कर सकते हैं। फिर जो रिलीजन का सिविलाइजेशनल एस्पेक्ट होता है, अब सिविलाइजेशनल जो एस्पेक्ट है इस्लाम का खासतौर पर, वो सिर्फ और सिर्फ अरबों का है। जितना चाहे जोर लगा लें ये इंडिया, Pakistan, Bangladesh, Maldives वगैरह, इधर उधर के इंडोनेशिया के मुसलमान, जो मर्जी जोर लगा लें, इस्लाम इनकी सिविलाइजेशन नहीं बन सकती, पॉसिबल ही नहीं है। इनकी सिविलाइजेशन हिंदू सिविलाइजेशन है, इंडियन सिविलाइजेशन है। ये जितना मर्जी अपने से झूठ बोलते रहें, हाँ मतलब वो इसका कुछ लेना देना इनका नहीं है।
सनातन
ये मैं कहता हूँ, हाँ, एक सख्त एक्सप्रेशन है, ये अपनी टांगें नीची कर लें, सर ऊपर कर लें, ये इस्लाम की जो सिविलाइजेशनल जो उसका एस्पेक्ट है ये उसको छू नहीं सकते, और ना जो इस्लाम के कस्टोडियन है, because Islam came from Arab world, ये हमें मानना पड़ेगा, ठीक है। तो उनकी ज़ुबान में कुरान शरीफ है, उन उनकी ही हस्तियाँ हैं, बड़ी बड़ी प्रॉफिट मोहम्मद हों, सारी हस्तियाँ जो उनकी हैं, they know how to portrait them. अब ये जो जितनी मर्जी ये छलांगें लगाते फिरें, Israel के ख़िलाफ़ बकते फिरें, ऐसे ही वो जैसे कहते हैं ना, एक थोड़ा सा मैं नॉन जर्नलिस्टिक लफ्ज़ बरतने लगा, मामे बनते फिरें मुसलमानों के, जैसे ये फ़लस्तीन के। अब फ़लस्तीन का कुछ मसला होता है ना, तो ये Maldives, ये इंडोनेशिया, मलेशिया, Bangladesh, भारत के मुसलमान, Pakistan के मुसलमान, अफ़गानिस्तान, इन सब के पेट में ना मरोड़ उठ रहा होता है खाम खाई मामले को समझे बगैर। अच्छा, अरब इसको डिफरेंट डील कर रहे होते हैं। उधर इजिप्ट ने हमास इवन फ़लस्तीनियों के लिए अपनी सरहद बंद की होती है, बिकॉज उनको पता है, वो भी अरबी बोलते हैं, वो भी अरबी बोलते हैं, उनको पता है कि उनका एक ही कल्चर है, उनको पता है कि क्यों हमें सरहद बंद करनी पड़ रही है। They don't want terrorist with the innocent refugees. उनको पता है ये रेफ्यूजीज के साथ टेररिस्ट आएंगे। वो एक है, एक दूसरे, वो एक दूसरे की आंख में आंख देखते हैं। सिविलाइजेशन यही होती है, उनको फट से पता चल जाता है। मुझे को पंजाबी सिख या पंजाबी हिंदू या पंजाबी सिख मेरे से बात करेगा, हमें एक दूसरे का एक मिनट में पता चल जाएगा। ये होती है सिविलाइजेशन, ये होता है कल्चर। बेशक मैं सो कॉल्ड मुसलमान हूँ, कोई हिंदू है, कोई सिख है, हमें एक सेकंड में एक दूसरे का पता चल जाता है। वो जब मिस्री बोलता है ना फ़लस्तीनी से, तो उसको पता होता है ये क्या क्या रहा है, इसके अंदर क्या है। यूएई ने अपनी सरहदें बंद की हुई हैं इनके लिए।
सऊदी अरब ने दाखिला बंद किया हुआ है। भाई इनकी एक ही ज़ुबान है, वो थोड़ा सा पब्लिक कंजम्पशन के लिए बयान दे देते हैं कि यार ये नहीं होना चाहिए, Israel ना हो। अंदर से मैं आपको बताऊं, यूएई, सऊदी अरब की पूरी दिली ख्वाहिश होती है कि Israel हमास का ख़ात्मा अगर कल करने वाला है तो आज ही कर दे, तो हम इसके शुक्रगुजार होंगे, because they know each other very well. अच्छा, इनको ये ना छलांगें लगाई जा रहे होते हैं बैठे हुए वहाँ पे Maldives में, एक ऐसा जजीरा कि अगर ये ज़्यादा छलांग लगा दें तो ये समुद्र में गिर जाएंगे, छोटे छोटे वो, वो ऐसी छलांगें लगाई जा रही हैं। तो ये जो इनकी नफ़रतें हैं ना हिंदुओं के ख़िलाफ़, यहूदियों के ख़िलाफ़, पता नहीं ये कहाँ से आई हैं। ये ख़ुद हिंदुओं की औलाद हैं, जैसे मैं हूँ, जैसे हम सब हैं, जो भी साउथ एशिया से, और हमें इस पर फ़ख्र करना चाहिए। लेकिन ये अपने ही खून के ख़िलाफ़, अपने ही आबाओ अजदाद के ख़िलाफ़ बकते फिर रहे होते हैं, उनके चक्कर में जो उनको गले लगाने के लिए भी तैयार नहीं है।
आज के बिला तकल्लुफ़ तबसरों का बहुत बहुत शुक्रिया। आज का बिला तकल्लुफ़ शो ताहिर असलम गोरा और मेरे साथ देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमारे TAG TV चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इसी चैनल पे मौजूद डोनेट के बटन को क्लिक करके आप हमें PayPal, पैट्रियन या क्रेडिट कार्ड के ज़रिए डोनेट कर सकते हैं। Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.